हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y zero two Android mobile phone में आप जो है draw F to launch Facebook इस सेटिंग को आप ना इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये draw F to launch Facebook ये सेट <coughs> ये सेटिंग जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा Smart motion का, Smart motion पे सिलेक्ट करना है। अब Smart motion के इस पेज में आपको है ना smart wake का ये ऑप्शन मिलेगा, smart wake, इसे आपको सेलेक्ट करना है। Smart wake के इस पेज में आपको नीचे <coughs> नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा draw F to launch Facebook, ठीक है। इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है। तो ये बटन आपका ब्लू कलर में ऑन हो जाता है, यानी कि आपकी ये सेटिंग इस तरीके से इनेबल हो जाती है, ठीक है। अब ये सेटिंग जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑफ होगी, इस तरीके से स्क्रीन ऑफ होगी, तो आपको अपने यहाँ पर स्क्रीन पे ना एफ ड्रॉ करना है, ठीक है। जो अल्फ़ाबेट का एफ होता है ना वो आपको ड्रॉ करना है इस तरीके से। तो क्या होगा, आपके मोबाइल फ़ोन का जो Facebook होता है ना वो ओपन हो जाएगा। Facebook, तो यहाँ पर ये मेरा Facebook ओपन क्यों नहीं हो रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ। मेरे मोबाइल फ़ोन में जो है ना Facebook तो है, लेकिन जो है ना उसमें मेरा कोई भी अकाउंट नहीं है, ठीक है। ये देखिए फे, Facebook ऐप है, लेकिन मैंने अपना Facebook अकाउंट नहीं बना रखा है, ठीक है, जिसकी वजह से ये ओपन नहीं होगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है। अगर आप एफ ड्रॉ करेंगे तो आपका Facebook अकाउंट ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं आपको जो है ना ये बता देता हूँ कि कैसे आप इस सेटिंग को अपने मोबाइल फ़ोन में शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में टाइप करना है draw F to launch Facebook. जो सेटिंग का नेम है यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा draw F to launch Facebook, इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।